असलाम अलेकूम, हमारी आज की रेसिपी है, KFC स्टाइल क्रिस्पी फ्राइड चिकिन चिकिन मेंने यूस किया है, 8 ड्रॉम स्टिक्स और 5 तिकाप पीसेज, वाश करने के बाद बैट ड्राइ कर ले और इनमें डीप कट्स लगा ले आई में फ्रोजन चिकिन, जिसे मैंने पहले से ही कट सगा के फ्रीज कर लिया था आप इसमें एट कर रही हूं, 3 फॉर्थ कप फॉमीट योगर्ट, 2 तेबल स्पों फ्रेशली स्कुईज लेमन जूस, 1 तेबल स्पों जिंजर गालिक पेस्ट, 1 तेबल स्पों आप इस्पों आप एजश्टे स्गण ते कर देश्ट, अब चिकिन को आप अच्छे से मिक्स कर लें और इसे at least six to eight hours या बेस्ट है कि आप ओवरनाइट के लिए कवर करके रेफिजरेट कर दें ताकि चिकन बहुत अच्छे से मेरिनेट हो जाए अब फ्लार की कोटिंग बनाने के लिए मैं एड़ कर वही हूँ हाफ कप अल परप्रपस फ्लार, वन फॉर्थ कप पॉर्न फ्लार, वन फॉर्थ कप इंस्टेंट ओर्स, वर वन फॉर्थ कप ब्रेट क्रम्स प्रेट करेंगे हम 1.5 तीज़पून सॉल्ट, 1 तीज़पून ब्लैक पैपर पावडर, 1 तीज़पून खुर्ष्ट कुमिन सीट्स, 1 तीज़पून ब्रेच चिली पावडर, और 1 तीज़पून चातिजाला पावडर, अब इन सब इंग्रीदियंट को आप अच्छे से म रूम टेंपरिचर एग्स, एग्स को हम क्रैक करने के बाद अच्छे से बीच करके एक साइट पे कर देंगे, अब हम अपनी मेरिनेट हुई भी चिकन को फ्रिच से निकालेंगे, अच्छे से एक दफा चिकन पीसिस को मेरिनेट के साथ मिक्स कर लें, अब बनाई वन हम चिकन पीसिस को कोट करेंगे, फर्स्ट कोटिंग हम इसमें देंगे फ्लार मिक्सिर की, फ्लार को अच्छी तरह से चिकन पीस पे कोट कर दें, उसके बाद सेकिन कोटिंग हम देंगे बिटन एग्स की, एग्स में अच्छी तरह से डिप करने के बाद हम इसे फिर से फ्लार में कोट करेंगे, और एक साइट पे कर दें, इसी तरह से घुमने सारे चिकन पीसिस को, थ्री टाइम्स कोट कर लेना है, फ्रस्ट कोटिंग फ्लार में, सेकिन बीटन एग्स में और थर्ड कोटिंग अगें फ्लार बिक्स्चर के अंदर, यह आ गए सेकिन कोटिंग, और यह आ गई थर्ड कोटिंग, इसी तरह से आप सारे चिकन पीसिस को वन बाई वन खोट करते जाएं, और एक साइट पे करते हैं, साथ ही हमने ओई को चूले पर रख दिया है गरम होने के लिए, 10 मिनिट्स के लिए आपने इसे लो फ्लेम पे हीट अप करना है, उसके बाद हम बाई वन अपने चिकन पीसिस को इसमें ड्रॉब करेंगे, यह आप देखें, ओईल का टेंपरिचर ऐसा होना चाहिए कि आप चिकन एड़ करें, तो चोटे चोटे बॉबल्स उपर को आने लगें, बहुत जादा ओवर हीट नहीं करना चिकन एड़ करने से पहले, बहुत रश क्रिये टाप में नहीं करना, पैन के अंदर, इतने पीस इसको एक दुश्र के ऊपर नहीं आना चाहिए, और ओईल के अंदर फुली टिप्ट होना चाहिए, अब आलमोस्ट 10 मिनट्स के लिए हमने इसको लो टू मिलियम फ्लेम पे कुट करना है, बहुत जादा आपने चमश नहीं चलाना, 3-4 मिनट्स के बाद ऐसे बबल्स आने लगेंगे, आप कलर चेक कर लें, अभी इनका कलर लाइट गोल्डन ब्राउं नहीं हुआ, आपने इन्हें अभी फ्लिप नहीं करना, 2-3 मिनट्स को कुट होने दें, और जब लाइट गोल्डन ब्राउं कलर आ जाए, तो तब आपने चेकन को फ्लिप करना है, फ्लिप करने के बाद फर्दर हमेने 10 मिनट्स के लेक उप करेंगे, ताके सब साइट पे एक उप्सूरत सा नाइस गूरन बाउं कलर आ जाए, अब ये, मैं इनको फ्लिप कर रही हूँ, ताके ये परफेक्ली हर साइट से उप हो जाए, हमारा क्रिस्पी फ्राइट सिकिन पर्फेक्ली फ्राय हो चुका है, ये देखें कितना खुबसूरत गोल्डन ब्राउन कलर सब साइट पे आ गया है, ये बाहर से बहुत ही क्रिस्पी बना है और अंदर से जूसी और टेंडर है, एक्स्टर ओल को आप एपर टावल पे अब हाफिस